chehre ka सारा मेल, कालापन, दाग धब्बे, झाइयाँ, पिगमेंटेशन को दूर करने के लिए आज मैं आपके साथ में कैसा face pack SHARE कर रही हूँ जो आपके चेहरे का सारा मेल निकाल देगा, साथ में पिगमेंटेशन को दूर करेगा, चेहरे पर इंस्टेंट ग्लो लाएगा। तो इसके लिए आपको लेना है multani mitti पाउडर। आप चाहें तो मुल्तानी मिट्टी भी ले सकते हैं। तो मैंने मुल्तानी मिट्टी का पाउडर बनाकर फिर यूज़ कर रही हूँ। तो मैंने एक चम्मच मुल्तानी मिट्टी ली है। इसके बाद में आपको एक चम्मच लेना है बेसन, ग्राम फ्लोर। और बेसन हमारी स्किन को एक्सफोलिएट करता है। मुल्तानी मिट्टी हमारी स्किन को टाइट बनाने का काम करती है, चेहरे की मेल गंदगी को निकालने का काम करती है। नेक्स्ट आपको इसमें ऐड करना है aloe vera gel. Aloe vera gel मैंने पतंजलि का लिया है, आप चाहें तो प्लांट वाला भी ले सकते हैं। तो एलोवेरा जेल ऐड किया है मैंने हाफ चम्मच के करीब। यदि आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो आप इसमें कोकोनट ऑयल की कुछ ड्रॉप ऐड कर सकते हैं, विटामिन ई का कैप्सूल भी ऐड कर सकते हैं। तो इसके बाद में जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट आपको इसमें ऐड करना है वो है कॉफ़ी पाउडर। कॉफ़ी पाउडर हमारी स्किन पर ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाने का काम करती है, चेहरे पर ग्लो लाती है और पिगमेंटेशन को भी दूर करती है, अंडर आई डार्क सर्कल को दूर करती है। बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होती है हमारी स्किन के लिए। तो मैंने दो रुपये वाला कॉफ़ी पाउडर लिया है और इसमें से हाफ कॉफ़ी आपको इसमें ऐड कर लेना है एक चम्मच के करीब। तो ये इंग्रेडिएंट ऐड कर लिया है। अब इसके बाद में जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट आपको इसमें ऐड करना है तो वो है कस्तूरी हल्दी। कस्तूरी हल्दी हमारी स्किन को निखारने का काम करती है, एंटीसेप्टिक और एंटीबायोटिक होती है। साथ में ये पिगमेंटेशन को तो दूर करती है, स्किन को बहुत ही ज़्यादा ग्लो देने में हेल्प करती है, हमारी स्किन पर ग्लो लाती है। और इसके बाद में आपको इसमें ऐड कर लेना है कच्चा दूध, रो मिल्क ऐड करना है और अच्छे से आपको इसको मिक्स कर लेना है। अच्छे से मिक्स करने के बाद में कम से कम पाँच मिनट तक ऐसे ही मिक्स करने के बाद में आपको रख देना है। जो multani mitti है वो अच्छे से फूल जाएगी। फिर आपको क्या करना है, पाँच मिनट बाद फिर आपको अच्छे से इसको मिक्स करना है और इसके बाद में किस तरह से फेस पर अप्लाई करना है वो मैं इस वीडियो में शेयर करूंगी। तो आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑल पे ज़रूर क्लिक करें जिससे मेरे वीडियो के आने वाले न्यू नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो आप देख सकते हैं मैं इसे अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। इसको थोड़ी देर के लिए हम छोड़ देंगे तो ये बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएगी मुल्तानी मिट्टी और सारे इंग्रेडिएंट अच्छे से मिल जाएंगे। यदि आप मुल्तानी मिट्टी में इन सारे इंग्रेडिएंट को मिलाकर लगाते हैं तो ये बहुत ही ज़्यादा पावरफुल face pack बन जाता है और जो आपके फेस पर ग्लो भी लाएगा। इसको मेन वुमेन दोनों ही लगा सकते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने फेस को अच्छे से वॉश कर लेना है, फेस को क्लीन कर लेना है।
फेस को धोने के बाद में इसको face pack की तरह पूरे फेस पर लगाना है। इससे पहले आपको इसको अच्छे से एक बार और मिक्स कर लेना है, मिला लेना है और इसके बाद में पूरे फेस पर आप इसे अप्लाई करेंगे और आप देखेंगे आपका फेस बहुत ही ज़्यादा ग्लो करेगा। एक बार में ये चेहरे का सारा मेल निकाल देगा और आपके चेहरे को ये टाइट बनाने में हेल्प करता है, झुर्रियाँ झाइयों को दूर करता है। यदि समय से पहले झुर्री आ गई है, स्किन बहुत ज़्यादा लटक गई है तो multani mitti हमारी स्किन को टाइट करती है, स्किन को टाइट करने में हेल्प करती है और साथ में ये पिगमेंटेशन को दूर करती है। धूप में जाने से यदि स्किन डल हो गई है, सन टैनिंग सन बर्न हो गया है तो ये सन टैनिंग को भी ठीक कर देती है। कच्चे दूध में लैक्टिक एसिड होता है जो नेचुरल क्लिनजिंग का काम करता है, साथ में दाग धब्बों को दूर करता है। और यदि आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो मैंने इसमें सारे इंग्रेडिएंट जो ऐड करे हैं वो आपकी स्किन को ड्राई भी नहीं करेंगे और चेहरे पे अच्छा ग्लो लाएंगे। और यदि बहुत ही ज़्यादा ड्राई है तो आप इसमें दूध की जगह दही का इस्तेमाल कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। तो इसको पूरे फेस पर अच्छे से लगा लेना है। आप इसे नेक पर भी ज़रूर लगाएं, मैंने सिर्फ फेस पर ही अप्लाई किया है। तो अच्छे से मैं पूरे फेस पर इसको अप्लाई कर लूँगी। इसी तरह से आप भी इसको अप्लाई कर लें। तो इसमें जो भी इंग्रेडिएंट का मैंने यूज़ करा है वो सारे नेचुरल हैं। इसको चौदह पंद्रह साल से लेकर किसी भी एज के लोग इसका यूज़ कर सकते हैं क्योंकि ये पूरी तरह से नेचुरल है। इसको मैन भी लगा सकते हैं, अच्छे से पूरे फेस पर लगा लें। और इसको किस तरह से रिमूव करना है वो भी मैं आगे शेयर करूँगी। तो मैंने इसको अच्छे से पूरे फेस पर लगा लिया है। लगाने के बाद कम से कम बीस मिनट के लिए लगाकर छोड़ देना है। जब ये ड्राई हो जाए तब आपको क्या करना है, अपने फेस को अच्छे से गीला करना है पानी के छींटे मार के। फिर अच्छे से मलते हुए आपको कम से कम तीन मिनट तक पूरे फेस पर मलना है। अच्छे से मलने से ये अच्छे से आपके फेस पे जो भी डर्ट मेल होगा उसको भी निकाल देगा। तो तीन मिनट तक मसाज करना है। इसके बाद में नॉर्मल वाटर से अपने फेस को क्लीन कर लेना है, वॉश कर लेना है। और आप देख सकते हैं मेरा फेस एकदम क्लीन हो गया है। तो इसी तरह से आप भी अपने फेस को क्लीन कर सकते हैं। इसको मेन वुमेन दोनों ही लगा सकते हैं, नेचुरल है। और I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन को ऑल पे ज़रूर क्लिक करें जिससे मेरे वीडियो के आने वाले न्यू नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। इसके बाद में आपको कोई भी मॉइस्चराइज़र अपने फेस पर ज़रूर लगा लेना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care. Video full watch करने के लिए थैंक यू.